Good morning viewers, welcome to our channel art Mann Hai Toh Fun Hai. आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खूबसूरत और लो मेंटेनेंस वाली प्लांट के बारे में जिसका नाम है Adenium. इसे Desert Rose भी कहते हैं क्योंकि इसे गर्म जलवायु पसंद है और ये गुलाब की तरह खूबसूरत होता है। माना जाता है कि इसका नेटिव प्लेस अफ्रीका और अरेबियन पेनिनसुला है। ये अपने फूलों के अलावा कोडेक्स यानी तने के निचले भाग की ब्यूटी के लिए भी बहुत फेमस है। इसका कोडेक्स जितना पुराना होता जाता है उतना ही हेल्दी और खूबसूरत होता चला जाता है। इस एपिसोड में मैं Adenium के बारे में आपको जस्ट Introduction दूंगी और डिटेल इसमें हर एपिसोड में अलग-अलग तरीके से समझाऊंगी। ऐसा माना जाता है कि दुनिया में इसकी कई वैरायटीज़ हैं, परंतु इंडिया में मुख्य रूप से तीन वैरायटीज़ फेमस हैं। Adenium ओबेसम जो सबसे ज़्यादा कॉमन है, Adenium अरेबिकम जिसका तना बहुत मोटा होता है और पत्तियां कम होती हैं, और तीसरा है अरेबिकम मल्टीफ्लोरा जिसमें खूब सारे फूल आते हैं। इन तीनों में ही सिंगल पेटल फ्लावर्स होते हैं। आजकल बहुत सारे हाइब्रिड प्लांट्स भी मिलने लगे हैं जो ग्राफ्टिंग से तैयार किए जाते हैं, जिनमें बहुत अलग-अलग तरह के रंग, शेप और साइज़ होते हैं। तो इस तरीके से ये ग्राफ्टेड फ्लावर्स जो हैं और ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। अब बात करेंगे इस प्लांट की पसंद और नापसंद के बारे में। किसी भी पौधे को लगाने से पहले उसके पसंद और नापसंद को जान लेना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि क्या जलवायु उसे पसंद है, क्या तापमान होना चाहिए, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, धूप पसंद है या छाया पसंद है, खाद कितना चाहिए, पानी कितना चाहिए, कौन-कौन से रोग उसमें लगते हैं और उनके क्या उपचार हैं। जैसा मैंने पहले भी आपको बताया कि इस पौधे को गर्म जलवायु पसंद है, हाई टेम्परेचर यानी कि 35 डिग्री से 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इसके लिए आइडियल है। उससे ज़्यादा अगर टेम्परेचर हो तो उसको थोड़ा सा शेड दे सकते हैं। बहुत तेज़ धूप में रखना, रखने से भी पौधे कई बार जल जाते हैं।
सन लविंग होने की वजह से अगर इसको आप धूप में रखेंगे तो ही इसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी और इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी आएगी। अब हम बात करते हैं इसकी मिट्टी की। इसके लिए मिट्टी चाहिए वेल ड्रेन्ड। रेतीली मिट्टी होने की वजह से इसका जो कोडेक्स होगा या उसकी जड़ें होंगी उसको फैलने की अच्छी जगह मिल पाएगी और वो अच्छा मजबूत कोडेक्स के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। धूप के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है, इसको धूप बहुत पसंद है। डायरेक्ट सन लाइट में आप इसको रख सकते हैं, सन लविंग प्लांट है। इसके अलावा पानी, पानी का आपको बहुत ध्यान रखना है कि इसको पानी कम चाहिए, बहुत कम पानी चाहिए। इसकी डिटेल मैं आपको नेक्स्ट वाले एपिसोड में बताती जाऊंगी बीच-बीच में। अभी मैं सिर्फ आपको Introduction दे रही हूँ कि पानी अगर आप एक हफ्ते नहीं भी देंगे ना तो ये पौधे को डैमेज नहीं होने देगा, लेकिन अगर पानी आपने ज़्यादा कर दिया तो रूट रॉट होने के निश्चित रूप से चांसेस हैं। अब बात करते हैं इसमें डाली जाने वाली खाद के लिए या फर्टिलाइज़र के लिए। कई तरह के केमिकल फर्टिलाइज़र लोग डालते हैं और ऑर्गेनिक भी डाले जा सकते हैं। आ, बहुत तरह के लोग डालते हैं। कंपोस्ट और गोबर की खाद मेरी समझ में बेस्ट खाद है इसके लिए, जो अच्छे से आराम से अवेलेबल भी है और इजीली इसको ग्रो करने का पूरा मौका देता है। इसके अलावा नीम की खली, बोन मील और चूना आदि थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दिया जाना है और नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। अब हम बात करेंगे इसके प्रपोगेशन की, यानी कि इसको कैसे मल्टीप्लाई किया जा सकता है। इसको दो तरीके से मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम, कटिंग के द्वारा भी और बीजों के द्वारा भी। अब बात है इसमें लगने वाले रोगों की। वैसे तो ये बहुत हार्डी प्लांट है, बहुत जल्दी से इसमें कोई रोग लगता नहीं है। कहीं आपको बाहर जाना है तो आठ दस दिन के लिए आप निश्चिंत होकर जा सकते हैं, पानी की भी ज़्यादा चिंता नहीं करनी है। हाँ, बारिश के पानी को या पानी किसी भी तरह का इसकी जड़ में रुकना नहीं चाहिए। अगर इसमें जड़ों में पानी रुकता है तो इसमें गलन शुरू होती है, जिसको रूट रॉट कहते हैं। परेशानी की बात तो ये है कि ये रोट, रूट रॉट आपको जल्दी से पता नहीं चलेगा। जब सारी पत्तियां पीली होके गिरने लगती हैं और इसका कोडेक्स पूरा का पूरा, तब पता लगता है कि वो तो गल चुका है। हाँ, तो बीच-बीच में आपको इसको चेक करते रहना है। कभी-कभी बारिश में इसकी ब्रांचेस में भी रूट रॉट हो जाता है, तो जो उसको ऊपर से नीचे की तरफ गलन उसमें शुरू होती है। तो उस केस में आपको एंटी फंगल यूज़ करना है, चाहे वो केमिकल हो या आप ऑर्गेनिक कोई एंटी फंगल यूज़ कर रहे हो। इसके अलावा समय-समय पर आपको कटिंग, प्रूनिंग और क्लीनिंग इसकी साथ-साथ में करते रहनी पड़ती है।
तो ये था एक छोटा सा Introduction Adenium के बारे में और अगले एपिसोड में हम इनकी एक एक करके सभी डिटेल जानकारियाँ देंगे। इसको हम कैसे ब्यूटीफाई कर सकते हैं और उसके कैसे शेप बना सकते हैं, इसकी भी जानकारी मैं आपको देती हुई चलूँगी। तो तब तक के लिए okay, bye bye, happy gardening.